हेई फ्रेंज स्वागत है आप सभी का मुवी स्टॉक मुवी एक्स्प्लेंट चैनल पे जिस पर आज मैं रीकैप करने वाली हूँ कुईक सेंड मुवी को तो चलिए अब आपका टाइम बिल्कुल भी ना वेस करते हुई शुरू करते हैं इस वीडियो को वो भी स्पॉयल और वार्ने के साथ लेकिन उससे पहले में एक छोटी से रिक्वेस्ट वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्स्राइब करने की कहानी की शिर्वाथ हमी घने जंगलें से दिखाए जाती है जहां हम एक शक्स को देख सकते हैं जो काफी डरा हुआ गल लेकर जंगल में इधर उधर घूम रहा होता है और अच्छानक से उसके पास एक शक्स पहुचता है जिसे देख पहले तो वो काफी खबरा जाता है लेकिन फिर रेलाइस कर पाता है कि वो तो उसका दोस्ती है और जब वो दोनों बातचीत में लग जाते है तो उसी के स निपल वो ऐसी चीज़े देखता है जिसे देख घबरा सा जाता है जिसके बात ये कहानी एक कपल की तरफ बढ़ती है जिनका नाम जोश और सोफिया है जो दोनों ही हेल्थ केर वरकिंग में काम करते हैं और साथ ही उनके दोस्त मारकस के बुलाने पर वो दोनों कॉलंबिय एक लोकेशन पर आप पहुचे है और उसे के साथ हमें पता चलता है कि जोस और सोफिया एक कपल है और उनके दो बच्चे भी हैं लेकिन सोफिया इस रिलेशनशिप में खुश नहीं जिसकारण वो जोस से अलग हो जिसकी हर कोशिश वो कर रहा है लेकिन सोफिया को वो सार कस से कर जोश वापस अपने एक कमरे में चले जाता है और दूसरी सुबह हम देख पाते हैं सोफिया वॉक के लिए जंगलों की तरफ बढ़ती है लेकिन जाने से पहले वो जोश को भी वॉक पर इन्वाइट करती है और वो लोग रिसेप्शन पर जाकर उस जंगल की लोकेश रिसेप्शन पर खड़ा शक्स एक शक्स को उन लोगों की पीछे भेज़ता है और साथ ही हम देख पाते है कि वो शक्स और कोई नहीं बलकि उसे हमने इस फिल्म के स्टार्ट में देखा था और जंगल की तरफ पहुँश वो लोग काफी देर फौक भीगरते हैं लेकिन उ उसी शक्स को देख पाते हैं जिसे हमने इस फिल्म के स्टार्ट में रेखा था जो उनके कार में कुछ ढूंड़ा होता है जिसे छुपकर देखने की बजाए जौश कीरोगीरे करने की कोशिश करता है और उसके पास पहुचते ही वो शक्स और मूस्ट उसे गोलियों से ही म खामियाब होती है और ना चाहते हुए वो लोगों को उस लोकेशन से जंगलों की तरह बढ़ना पड़ता है और थोड़ा आगे दोड़ने पर सोफिया एक लोकेशन पर रुकती है जहां वो इन सारी चीजों का बली जौश पर डालती है और साथ ही उसे ये भी बताती है कि इनी हरकतों के कारण वो जोश की साथ नहीं रहना चाहती जिसके रिप्लाइं में जोश उसे यही कहता है कि उसे नहीं पता था कि उस शक्म के पास गन है लेकिन उसे के साथ लोकों को फिर से अवाजे आने लगती है जिस कारण बो यहाँ से आगे बढ़ने का डिसाइड क तारण उसके आवाज सुनते हुए जोश उसके पास पहुच तो जाता है लेकिन एक बड़ी ही नाकाम कोशिश वो से उस दल्दल में से निकालने की करता है जिसमें वो जैसे कि मैंने कहा ही कि बूरी तरह नाकाम्याब होता है और देखते ही देखती सोफिया जोश के आखों क के सामने दल्दल के नीचे ढश जाती है जिसे घबराकर जोश अपनी जान की परवान ना करे बगए सीधा दल्दल में कोच जाता है ताकि वो सोफिया को उस दल्दल से निकाल पाए जिसमें वो कामयाब तो होता है लेकिन अब वो दोनों ही जोश की बेवकुफिके कारण उस दल्दल में फसे हुए है और यहाँ से निकल लेंका उन लोगों के पास कोई भी रासा नहीं जिसके साथ साथ बात करें मारकस की तो वो जोश और सोफिया के दूर को नौक कर रहा है जिसे उसे कोई भी रिस्पॉंस नहीं मिलता जिस कारण वो रिसेप्शन पर ही उन ल फून लगा हुआ है और वो शक्स उसे कोई भी जवाब नहीं देता जिसे छिटकर मारकस उस पर हमला कर देता है और वहाँपर सारे एंप्लोईस पहुँच उन लोगों को अलग करते हैं और साथ ही लोकड कर देते हैं जहाँ पहुँचते ही मारकस फिर से उस शक्स से आवलो इस लोकेशन से निकल पाए लेकिन उसी दोरान उन लोगों को एहसास होता है कि दल्दल की नीची कुछ है जो हिलसा रहा है जिसे वो दोनों निकाले में कामनियाब तो होते हैं लेकिन उन्हें पता चलता है कि वो चीज और कोई नहीं बलके एक इनसान है जो इस और गन मिली है और साथ ही एक नाइफ भी जिस कारण जोश को एक आईडिया आता है कि बैक के मदद से वो लोग एक रोब बना सकते है यानि कि बैक को कटकर नाइफ के मदद से वो लोग उसे जोड़कर एक काफ फिलम भी रोब बना सकते है ताकि इस लोकेशन से निकला जा हेलिकॉप्टर की आवाज आती है जिसे ही बच्चों की तरह वो लो आवाज देने लगते है यही सोच कर कि शायद उसमें बैठा कोई शक्स उन लोगों की आवाज सुन ले लेकिन ऐसा होता नहीं और वो हेलिकॉप्टर वहाज से ही निकल जाता है जसके साथ साथ हम नोटिस करौते हैं कि जॉस और सोफिया भी दीरे दीरे अपनी उमीद को होगा है और उसी दौरान फिर सीी सोफिया नोटिस करौती है कि उसकी पिट पर कुछ काट रहा है जो कि काफी सारी ends है और उसे निकालने के लिए जोश उश के हाथ में एक ड्रिंक की बॉटल रख देता है जिसे वो सारी ends सोफिया की बॉड़िसे निकल तो जाते है लेकिन सोफिया जोश की बॉटल दे काफी हैरान है और वो उसे यही कहती है कि तुम कभी लड़ी रहे है और इन्हीं बातों के दौरान सोफिया नूटिस कर पाती है कि जोश के पीशे एक काफी बड़ा सनेक आ रहा है जिसे देखकर वो जोश को हिलने से बना करती है और खुद शौट गन निकाल रही होती है लेकिन शौट गन निकालने में उसे काफी देर हो जाती है क्योंकि उस सनेक ने जोश को बाइट कर लिया है और सोफिया भी उस सनेक को पूरी तरह मार नहीं पाई जिसे वो उस गन की मदर से सिर्फ घायल करने में काम्याब हुई है जिससे डर वो सनेक उन लोगों से थोड़ा दूर चला जाता है और ऐसे ही काफी टाइम बीच ज लेकिन उतने ही देर में वो जोश की गर्दन तक पहुंच जाता है जिसे देख सूफिया ये डिसाइड करती है कि गर्दन की तरफ से बढ़ रहे जहर को जोश की बाड़ी से निकालेगी जिसके लिए वो एक खतरनाक फैसला लेती है वो भी उसके हातों में नाइफ को वो बढ़ रहे जहर की तरफ लगा देती है यानि कि उस नाइफ की मदद से कट लगा देती है जिससे काफी सारा जहर जोश की बाड़ी से निकल जाता है लेकिन साथ ही मारकस उस कट लगने की वज़े से बिहोश हो जाता है जिसके काफी समय बाद हम देख पाते है कि जोश को ह सपनाफिय तक कहते हैं साथ एक जिर्वात करने की बाचीट भी कारएं सब्राइड निया सथ नहीं चाह सभड़ार कि भीदा चाहती है जो पीचिंज आपके UK स्नेक्स के सभड़ार्टॉ सुफिया खुथ की हेल्प नहीं कर पाती और वो से सुफिया को बाट कर लेता और धीरे धीरे सह की बॉडी पर छफुर उसे जकड़ने लगता है। जिस में जौश उसकी कोई भी में हेल्प नहीं कर पाता। साथ हम नूटिस doing इस कर पाते हैं कि उस स्नेक ने सूफिया को इतना जगर लिया है कि उसी साज भी नहीं ली जा रहे जिसे देख जोश फाइनली उट उस स्नेक को एक नाइफ की मदद से हाम करने में काम्याब होता है और उसके हेड में उस नाइफ को घुसाने में भी जिससे उस स्नेक की देथ हो जाती है और पूरी तरह उसकी जान निकालने के बाद सूफिया बैक की बनाई हुए इस रसी से स्नेक को बांती है और फिर से यह से बाहर निकलने का अटेम्ट करती है जिसमें इस बार वो काम्याब हुई है क्योंकि उसकी रसी फाइनली एक फटर में जाट की है और सूफिया बड़े ही आसानी से उस दल्दल से खिशती हुई खुद को बाहर निकाल लेती है लेकिन अभी भी जोश उस दल्दल में अटका हुआ है पर सूफिया यह से सीधा में रूर की तरफ बढ़ती है जहां जाते हुए उसे चकर आ रहे है क्योंकि धीरे धीरे जहर अपना काम दिखा रहा है पर जैसे ही वो रूर की तरफ पहुचती है तो हम देख पाते है कि मारकस उन लोगों की हेल्प करने के लिए वहाँ पहुच चुका है जिसमें उन लोगों ने सूफिया को तो रेस्क्यू कर ही लिया है लेकिन रेस्क्यू टीम जोश को ढूनने के ये निकल पड़ी है और सर्च टीम काफी देर के बाद जोश को ढूनने में कामयाब होती है लेकिन सूफिया जोश को देख काफी है क्योंकि उससे ऐसा लग रहा है कि जोश की डेथ हो चुकी है लेकिन हम देख पाते हैं कि जोश अभी बे जिन्दा है और उन दोनों को फा दीज के लिए केप के साथ तब तक के लिए आप मोवी स्टॉक मोवी एक्स्प्लीन चैनल के बागी वीडियो को इंजॉई कीजे तिल देन बाई